हेलो बच्चों, मेरा नाम है जयश्री। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे बिल के बारे में जिसको पास करने के बाद पश्चिम बंगाल ने इतिहास रच दिया है। यहाँ पर अगर आप देखोगे, अपराजिता महिला एवं बाल विधेयक दो हज़ार चौबीस, यानी कि इसको शॉर्ट में आप aparajita bill भी कह सकते हो। हाल ही में आपने देखा होगा कि west bengal में जो महिला डॉक्टर के साथ हुआ, उनका रेप और मर्डर कर दिया गया, जिसके बाद पूरे भारत के अलग अलग कोने में प्रोटेस्ट हुए और अभी भी ये मांग हो रही है कि उनको जल्दी से जल्दी न्याय दिलाया जाए। अपराधियों की अभी भी जांच हो रही है, कौन कौन अपराधी हैं उनको अभी भी पकड़ा जाना बाकी है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आखिर ऐसा क्या इस बिल में किया गया है जिसकी वजह से मैंने ये बोला कि इसने इतिहास रच दिया है। लेकिन ध्यान रखिएगा, अभी तक ये बिल कानून नहीं बना है। क्यों नहीं बना है वो भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और भारतीय न्याय संहिता जो इसी साल लागू हुआ है, उन उसके किन किन धाराओं को लेकर यहाँ पर बात करी गई है वो भी देखेंगे। पहले ऊपर हम पॉइंट पढ़ लेते हैं। पश्चिम बंगाल विधानसभा में anti rape bill pass हो गया है। बिल पास करने के लिए राज्यपाल के बाद राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। आपराधिक कानून समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, इसलिए देखो यहाँ पर अगर राज्यपाल ने हस्ताक्षर कर भी दिए ना, नॉर्मली क्या होता है कि राज्य में अगर कोई बिल पास करना है तो राज्यपाल ने अगर साइन कर दिया तो वो कानून बन जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होगा, राज्यपाल के साइन करने के बाद वो कानून नहीं बनेगा क्योंकि ये राष्ट्रपति के पास भी जाएगा। इसका कारण यह है कि ये आपराधिक कानून जो होता है ना, जो क्रिमिनल लॉज होते हैं, वो संविधान के समवर्ती सूची में आता है, यानी कि कॉन्करेंट लिस्ट में आता है। ये पॉइंट आप लोग नोट करेंगे, हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए कि क्रिमिनल लॉज जो है वो सेवेंथ शेड्यूल के, सातवें शेड्यूल के कौन से आ, लिस्ट में आता है, ठीक है, स्टेट लिस्ट में आता है, यूनियन लिस्ट में आता है या कॉन्करेंट लिस्ट में आता है। अगर आपको पता हो तो कॉन्करेंट लिस्ट में राज्य के साथ साथ केंद्र को भी काम करने का मौका मिलता है, यानी कि केंद्र भी इसमें कानून बना सकता है। कॉन्करेंट लिस्ट में जो जो चीजें शामिल है उसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों ही काम कर सकते हैं, दोनों ही कानून बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है इस बिल को विधानसभा में तो पास कर दिया गया है, राष्ट्रपति की मंजूरी इसको जरूरी है, सिर्फ राज्यपाल की मंजूरी से काम नहीं चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये बिल पास हो चुका है। मैं आपको बता दूं कि इससे पहले भी दो तीन राज्य ऐसे हैं जिन्होंने इस तरीके के बिल लाए, लेकिन राष्ट्रपति को मंजूरी ना मिल पाने की वजह से वो बिल अभी भी अटका हुआ है, ठीक है। पीड़ित के कोमा में जाने या मौत होने पर दोषी को दस दिन में फांसी की सजा होगी। मैं आपको इस स्लाइड में बताऊंगी कि कौन कौन से प्रावधान aparajita bill में किए गए हैं। भारतीय न्याय संहिता से ज्यादा कठोर प्रावधान इसमें है।
इसमें अगर मैं शॉर्ट में आपको बताऊं तो जिन चीज़ों को लेकर भारतीय न्याय संहिता में दस या बीस साल की सज़ा है मात्र, उन चीज़ों में, यानी दुष्कर्म के मामलों की बात कर रही हूँ, हत्या के मामलों की बात कर रही हूँ, रेप के बाद, उन चीज़ों में यहाँ पर या तो फांसी दे दी जाएगी या तो उम्र कैद हो जाएगी। और उम्र कैद भी ऐसा नहीं कि कुछ सालों तक रख के छोड़ दिया जाएगा, जीवन भर जब तक वो पर्सन जीवित रहेगा वो जेल में ही रहेगा। इस तरीके के प्रावधान इसमें किए गए हैं। ठीक है, यानी पीड़ित जो है जिनका रेप हुआ है वो अगर कोमा में चली गई या फिर उनकी मौत हो गई तो जो दोषी पकड़ा जाएगा उसको दस दिन के अंदर फांसी दे दी जाएगी, बिल्कुल वेट नहीं किया जाएगा। सालों साल नॉर्मली जो है मामले पेंडिंग पड़े रहते हैं, ठीक है, ऐसा यहाँ पर नहीं होगा। आपने निर्भया रेप केस का भी देखा होगा, उसका जो मामला था, निर्भया रेप केस का जो मामला था वो सालों साल पड़ा रहा ऐसे ही, जबकि दोषी पकड़े गए थे, उनको फांसी ही नहीं हो पा रही थी, काफ़ी साल लग गए। तो यहाँ पर अब ऐसा नहीं होगा। इसके और भी प्रावधान है, जैसे कि अगर रेप पीड़ित की मौत होती है या फिर वो कोमा में जाती है तो दोषी को फांसी होगी, वो तो मैंने बता दिया। रेप या गैंग रेप के दोषियों को पैरोल के बिना उम्र कैद की सजा दी जाएगी। उम्र कैद की जो सज़ा होती है या फिर कोई ज़्यादा लंबी सज़ा होती है उसमें पैरोल मिलता है, बीच बीच में इंसान बाहर आ सकता है, आपने कई बार देखा होगा। लेकिन यहाँ पर अगर किसी ने रेप किया है या फिर गैंग रेप किया है और वो पकड़ा गया है तो उस दोषी को पैरोल नहीं मिलेगी, बाहर नहीं आ पाएगा वो, उसको जीवन भर जब तक वो जिंदा है उसको जेल में ही रहना पड़ेगा। ये बहुत ही कड़ा प्रावधान यहाँ पर बनाया गया है। रेप केस की जांच इक्कीस दिनों में पूरी की जाएगी। ये जो पॉइंट है ये आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इक्कीस दिनों में इसकी जांच पूरी करनी ही होगी और बड़े लेवल के अधिकारी यहाँ पर मौजूद होंगे। लेकिन अगर इक्कीस दिन में जांच नहीं होती है पूरी तो पंद्रह दिनों तक इसको बढ़ाया जा सकता है। मान लो इक्कीस दिनों में पूरी जांच नहीं हो पाई है, किसी कारणवश पकड़ा नहीं गया है पर्सन, तो यहाँ पर पंद्रह दिन तक इसको बढ़ाया जा सकता है इसका दायरा कि और पंद्रह दिन आप ले लो जांच करने के लिए। लेकिन बताना पड़ेगा कि भाई और पंद्रह दिन एक्स्ट्रा आपको क्यों लग रहे हैं, अभी तक आपने क्या क्या किया है जो इक्कीस दिन में जांच पूरा नहीं हुआ है, इसका भी रिपोर्ट सौंपना पड़ेगा। ठीक है, हर जिले में अपराजिता टास्क फोर्स भी बनाया जाएगा। west bengal के हर एक जिले में, वहाँ जितने भी जिले हैं हर एक जिले में एक टास्क फोर्स गठित किया जाएगा इस कानून को अच्छे से इम्प्लीमेंट करने के लिए। और ये जो टास्क फोर्स होगा इसका नाम भी अपराजिता टास्क फोर्स ही होगा। इसका नेतृत्व डी एस पी लेवल के ऑफिसर करेंगे, जो पुलिस में डी एस पी लेवल के ऑफिसर होते हैं, यानी आप समझ लो एस पी और डी एस पी लेवल के ऑफिसर्स को भी इसमें शामिल करने की बात क्लियरली लिख दी गई है। यहाँ पर बोलने वाली सिर्फ बात नहीं है, बिल में क्लियरली लिख दिया गया है। यानी बड़े बड़े अधिकारी जो है वो अब इन मामलों की जांच करेंगे, कोई ढिलाई यहाँ पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। लेकिन अब बात आती है इस बिल के बारे में कि भाई भारतीय न्याय संहिता जो लागू हो चुका है, क्या उसमें कड़े प्रावधान नहीं है जो west bengal को ऐसा बिल लाना पड़ा जिसमें इतने कड़े प्रावधान हैं? तो देखिए, इसमें क्या है कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, बिल ड्राफ्ट में भारतीय न्याय संहिता के सेक्शन नंबर चौंसठ, छियासठ, सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर, बासठ, तिरेपन, एक सौ चौबीस और एक सौ चौबीस वन और एक सौ चौबीस टू में बदलाव का प्रस्ताव इसमें किया गया है, क्योंकि west bengal के विधानसभा में ये मानना है वहाँ की सरकार का, उन्होंने ये बोला है कि भाई भारतीय न्याय संहिता में जो सेक्शंस है ये वाले जो इन चीज़ों से जुड़े हुए हैं, रेप वगैरह से, मर्डर वगैरह से जुड़े हुए हैं, इनमें उतने कड़े प्रावधान नहीं है। ठीक है, दस साल बीस साल की सजा है, जिसके बाद अपराधी छूट जाता है और वो फिर बाहर घूमता है, और फिर अगर वो ये सारी चीज़ें करे, इस तरीके के अपराध करे, तो फिर क्या होगा। तो इसलिए उसको बिल्कुल छोड़ना नहीं है और इन सेक्शंस में अमेंडमेंट किया गया है। ठीक है, क्या इस तरीके के भारतीय न्याय संहिता के इन सेक्शंस में कुछ बदलाव का प्रस्ताव यहाँ पर रखा गया है। यानी कि अगर ये बिल कानून बन जाता है, अगर राष्ट्रपति की भी मंजूरी मिल जाती है, गवर्नर की भी मिल जाती है, तो बहुत से सेक्शंस में संशोधन हो सकता है। इक्कीस दिन के अंदर जांच पूरी होगी, जांच को पंद्रह दिन में बढ़ाया जा पंद्रह दिन के लिए बढ़ाया जा सकता है, हमने अभी डिस्कस किया था। लेकिन ये सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस यानी कि एस पी और इनके बराबर की रैंक वाले अधिकारी ही करेंगे। जिला स्तर पर स्पेशल टास्क फोर्स गठित किया जाएगा, जिसका नाम होगा अपराजिता टास्क फोर्स। ये भी हमने डिटेल में अभी डिस्कस किया है। मतलब सीधा साफ ये है इस बिल का कि इस बिल का नाम aparajita bill है, जो कि महिलाओं के साथ जो रेप और मर्डर हो रहे हैं उसको लेकर लाया गया है। पश्चिम बंगाल की सरकार ने इसको लाया है, लेकिन जो है ये अभी लागू क्यों नहीं हो पाएगा, क्योंकि अभी इसको राज्यपाल की मंजूरी मिलना बाकी है। आपको बताना ये है कि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन है कमेंट बॉक्स में। साथ ही राज्यपाल की मंजूरी मिल भी गई तो भी ये लागू नहीं हो पाएगा जब तक राष्ट्रपति की मंजूरी नहीं मिलेगी, और राष्ट्रपति की मंजूरी तब मिलेगी जब केंद्र सरकार चाहेंगे चाहेंगे क्योंकि राष्ट्रपति जो है वो केंद्र सरकार के कहने पर ही सारे डिसीजंस लेते हैं। ये आपने संविधान अगर पढ़ा है तो उसमें आपने बहुत अच्छे से इसको पढ़ा होगा, पॉलिटी अगर पढ़ा है तो ठीक है। राष्ट्रपति अपने मन से ऐसा नहीं कर सकते, उनको जो है केंद्र सरकार की बात सुननी पड़ती है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो ज़रूरी है ही, लेकिन महिला सुरक्षा को लेकर भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चारों तरफ इस बारे में चर्चा चल रही है, तो आपको भी इस बिल के प्रावधानों के बारे में मालूम होना चाहिए। कड़ी से कड़ी सज़ा जो है देने का प्रावधान इसमें किया गया है। बहुत से जो नेता है वो इसका सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत से नेता जो है वो कह रहे हैं कि इतने कड़े कानून क्यों, क्या ज़रूरत थी, है ना, इस तरीके की चीज़ें भी कई नेता कह रहे हैं जो कि बिल्कुल गलत है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अभी जो कुछ भी हो रहा है, रेप और मर्डर इतने ज़्यादा हो रहे हैं, तो इस तरीके के कानून को पूरे भारत में लागू करना चाहिए। बाकी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही, thank you so much.